लाल किले की प्राचीर से तिरंगा फहराते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बार कई विषयों पर बात की। उन्होंने महामारी, लद्दाख में चीन के साथ विवाद, आत्मनिर्भर भारत, डिजिटल हेल्थ कार्ड जैसी कई चीज़ों पर बात की। साथ ही उन्होंने देश की बेटियों को भी सलाम किया और एक खास मुद्दा जो कि देश की बेटियों से जुड़ा है, उससे जुड़ा एक संकेत भी पीएम मोदी ने दिया। पीएम मोदी ने कहा कि सरकार बेटियों की शादी की उम्र पर समीक्षा कर रही है। आपको बता दें कि अभी देश में बेटियों की शादी की उम्र 18 साल और लड़कों की शादी की उम्र 21 साल है। 18 वर्ष के पहले किसी भी लड़की का विवाह नहीं किया जाता, वहीं लड़के की आयु 21 वर्ष होना अनिवार्य है। लेकिन अब सरकार द्वारा इस पर विचार विमर्श किया जा रहा है और प्रधानमंत्री मोदी ने जैसा संकेत दिया है, उसको देखते हुए ये कहा जा सकता है कि शायद लड़कियों की उम्र जो कि अभी 18 साल है, उसे शायद बढ़ा दिया जाए। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन के दौरान कहा कि लड़कियों की शादी की सही आयु क्या हो, इसके लिए कमेटी बनाई गई है। उसकी रिपोर्ट आते ही बेटियों की शादी की उम्र को लेकर उचित फैसले लिए जाएंगे। महिला शक्ति को सलाम करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि महिलाएं अगर देश की कोयला खदानों में काम कर रही हैं तो वो आसमान को भी छू रही हैं। पीएम मोदी ने गर्भवती महिलाओं को छह महीने की छुट्टी वेतन के साथ दिए जाने का ऐलान भी किया। उन्होंने बताया कि महिलाओं के खाते में जनधन से जो जुड़े हैं उनमें लगभग तीस हज़ार करोड़ रुपए तीन महीने में ट्रांसफ़र किए गए हैं। सबसे महत्वपूर्ण बात उन्होंने लड़कियों की शादी की उम्र पर कही और कहा कि सरकार इस पर समीक्षा कर रही है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.